ओके, तो अब हम बात करेंगे KSHIPRA RIVER के बारे में। तो एमपी का अगर GEOGRAPHY देखेंगे तो KSHIPRA RIVER थर्ड या मो-, फोर्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट रिवर है, ठीक है, थर्ड या फोर्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट रिवर है। एक्चुअली इंडिया का अगर GEOGRAPHY भी देखें, इंडिया का रिवर सिस्टम देखें तो KSHIPRA RIVER बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वन ऑफ द रीज़न है कि यहाँ पे कल्चरल एक्टिविटी होता है, एक रिलीजियस फेस्टिवल होता है, ठीक है, उसका नाम है कुंभ मेला। चार जगहों पे कुंभ मेला होता है, ठीक है, चार जगहों पे। और उज्जैन जो क्षिप्रा के जो तट पे बसा हुआ है वहाँ पे भी एक कुंभ मेला होता है हर बारह साल में। तो इस कुंभ मेला को कहते हैं सिंहस्था। ये दो हज़ार सोलह में हुआ था, ठीक है। अच्छा, एक और रीज़न है जो क्षिप्रा इसलिए इम्पोर्टेंट है MPPSC या एमपी GEOGRAPHY या यूपीएससी किसी एग्जाम के लिए भी, वो है यहाँ पे नर्मदा क्षिप्रा लिंक प्रोजेक्ट है, ठीक है। ये दो इंपॉर्टेंट रीजंस हैं, एक है आपका सिंहस्था कुंभ मेला और दूसरा है Narmada link, Narmada KSHIPRA link project. So इन दोनों को हम डिटेल में देखेंगे, पर सबसे पहले हम देखेंगे कि KSHIPRA RIVER ओरिजिनेट कहाँ से होता है। KSHIPRA RIVER ओरिजिन होता है उज्जैनी नाम का तहसील, वो है डिस्ट्रिक्ट इंदौर में, ठीक है। अच्छा, उज्जैन अलग है, उज्जैनी अलग है। उज्जैन एक डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, और उज्जैनी एक तहसील है। उज्जैनी तहसील इंदौर डिस्ट्रिक्ट में आता है, इन दोनों में डिफरेंस है, ठीक है। उज्जैनी अलग है, उज्जैन अलग है, उज्जैनी अलग है। KSHIPRA RIVER स्टार्ट होता है उज्जैनी से, ठीक है, उज्जैनी नामक एक जगह से स्टार्ट होता है KSHIPRA RIVER, बट वो जाता है उज्जैन में। अभी आपको समझ में आ जाएगा जल्दी से, ठीक है। ये सिंपल सा एक मैप देख लो, उसके बाद हम डिटेल वाला मैप भी देखेंगे। तो ये है आपका सिंपल वाला मैप। तो यहाँ से आपका KSHIPRA RIVER स्टार्ट होता है। ये है आपका उज्जैनी और जिला कौन सा है? इंदौर, ठीक है। ये है आपका उज्जैनी और है जिला इंदौर। और ये जो बड़ी सी जो रिवर दिख रही है वो है चंबल, ठीक है। और ये जो बाकी सब जो रिवर है वो अपन बाद में देखेंगे, धीरे धीरे देखेंगे, ठीक है। तो ये है आपका KSHIPRA RIVER, ये जा रहा है आपका KSHIPRA RIVER। अच्छा, अब थोड़ा डिटेल में देखते हैं इसको, ठीक है, चलिए। अच्छा, तो सबसे पहले देखते हैं कि ओरिजिन कहाँ से होता है KSHIPRA RIVER का। KSHIPRA RIVER ओरिजिन होता है उज्जैनी इंदौर में, ठीक है। आपका उज्जैनी नामक एक तहसील है, एक छोटी सी जगह है, वहाँ पे स्टार्ट होता है। अच्छा, उज्जैनी की खासियत क्या है? दो हज़ार चौदह, दो हज़ार चौदह तक किसी को उज्जैनी के बारे में उतना कुछ, कुछ पता ही नहीं था, ठीक है। दो हज़ार चौदह, दो हज़ार सोलह के बीच में वहाँ पे एक परियोजना स्टार्ट होता है, नर्मदा क्षिप्रा लिंक प्रोजेक्ट, ठीक है। वहाँ पे नर्मदा और क्षिप्रा का जो मेन कॉन्फ्लुएंस है वो वहाँ पे हो जाता है। गवर्नमेंट डाइवर्ट कर देती है नर्मदा का पानी क्षिप्रा पे। तो होता क्या है कि जो उज्जैनी नामक जो जिला, जिला नहीं तहसील है, वहाँ पे जो लैंड प्राइसेस है लोगों के इतने इंक्रीज हुए, जैसे एक, एक एरिया का अगर पच्चीस लाख का दाम था तो उस प्रोजेक्ट की वजह से उस एरिया में लोगों का जो लैंड की वैल्यू है वो एक करोड़ के ऊपर हो गई।
ठीक है, तो वो बिल्कुल कोई जानता ही नहीं था उज्जैनी नामक जगह को। अब उस एरिया की लैंड वैल्यू इतनी ज़्यादा है कि अब शायद तो और ज़्यादा हो गया होगा। अच्छा, तो ठीक है, और देखते हैं। तो ये स्टार्ट होता है ककराबाड़ी माउंटेन से, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे है आपका इंदौर और यहाँ पे है आपका उज्जैनी, ठीक है। आपको मैप दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ से स्टार्ट होता है ककराबाड़ी माउंटेन्स, वहाँ से स्टार्ट होता है आपका KSHIPRA RIVER, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ आपको देखना है कि ये डायरेक्टली ऐसे KSHIPRA RIVER नहीं बन के आता। KSHIPRA RIVER बेसिकली दो रिवर्स के कॉन्फ्लुएंस से बनता है, ठीक है। एक रिवर का नाम है कान्हा, कान्हा नहीं कान, ठीक है, और दूसरे का नाम है सरस्वती, ठीक है। दो इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं, कान और सरस्वती। अच्छा, कान कहाँ से स्टार्ट होता है? वो भी इंदौर से स्टार्ट होता है। दोनों रिवर्स इंदौर से स्टार्ट होते हैं। ये जो ट्रिब्यूटरीज है वो दोनों इंदौर से स्टार्ट होते हैं, ठीक है। एक है कान, वो स्टार्ट होता है इंदौर से, रालामंडलम जो एरिया है रालामंडलम, उस एरिया से स्टार्ट होता है। और दूसरा एक और है सरस्वती, वो एक राव नामक एक स्थान है, वहाँ से स्टार्ट होता है, उतना कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, तो उस एरिया से स्टार्ट होता है। तो ये आपका सरस्वती है, ठीक है, और ये आपका कान रिवर है। और ये दोनों बेसिकली जुड़ते हैं त्रिवेणी नामक एक घाट है, ठीक है। उज्जैन में त्रिवेणी नामक एक घाट है, वहाँ जाके कान और ये जो सरस्वती रिवर है वो जाके यहाँ पे मिल जाते हैं त्रिवेणी नामक घाट पे, ठीक है, त्रिवेणी नामक घाट पे। और यहाँ से शुरू होता है आपका KSHIPRA RIVER, ठीक है, आपका KSHIPRA RIVER स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो ये है आपका उज्जैन। उज्जैन में त्रिवेणी नामक एक घाट है, वहाँ पे जो आपका जो कान रिवर है और जो सरस्वती रिवर है वो दोनों मिल जाते हैं, ठीक है, और मिल के बनता है आपका KSHIPRA RIVER, ठीक है। चलिए, अब उज्जैन में एक खास जगह है, ठीक है, उज्जैन में एक खास जगह है, वो बहुत फेमस है कुंभ मेला के लिए, वो अभी थोड़े स्लाइड में देखेंगे अपन, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे स्टार्ट होता है आपका, अ, इंदौर में, दोनों, दोनों रिवर्स इंदौर में स्टार्ट होती है, इसीलिए कहा जाता है KSHIPRA RIVER इंदौर में स्टार्ट होता है। बट बेसिकली वो ट्रिब्यूटरीज है उसकी, ठीक है। एक है कान रिवर और दूसरा है सरस्वती रिवर, भूलना नहीं है आपको, ठीक है। ये दोनों स्टार्ट होती है और ये KSHIPRA RIVER ओरिजिनेट होता है राव तहसील, हाँ, सरस्वती रिवर स्टार्ट होता है राव तहसील से, ठीक है, और कान रिवर से जाके जुड़ जाती है। अच्छा, अब डाय-, जल्दी से देख लेते हैं ये ख़त्म कहाँ होता है, ठीक है। तो बेसिकली KSHIPRA RIVER आपका फ्लो होता है उज्जैन में जाता है, फिर उसके बाद रतलाम में, फिर ये है आपका मंदसौर, ये एरिया है आपका मंदसौर। मंदसौर में एक सीतामऊ नाम का एक तहसील है, सीतामऊ नामक एक तहसील में वहाँ जाके वो चंबल रिवर से मिल जाता है। मैं एक बार इसको हटा देता हूँ, सब कुछ कचड़ा सा बन गया आपका, ठीक है।
ठीक है, तो बेसिकली ये है आपका चंबल रिवर, ये जो डार्क ब्लू में है ये आपका चंबल रिवर है, और ये है आपका KSHIPRA RIVER, और ये मिलता है आपका सीतामऊ तहसील में, मंदसौर में, बोलना नहीं, ठीक है। तो ये मिलता है शिपावारा इन सीतामऊ तहसील इन मंदसौर, ठीक है। अच्छा, और ये डिस्ट्रिक्ट कौन कौन सा है? एक तो उज्जैन से जाता है, एक तो इंदौर से जाता है, फिर उज्जैन से, फिर यहाँ पे रतलाम को पकड़ लेता है और मंदसौर में, ठीक है। और बेसिकली ये ख़त्म होता है मंदसौर और ये जो आपका जो राजस्थान बॉर्डर है उसके बीच में एक छोटी सी जगह है सीतामऊ, वहाँ पे ये ख़त्म हो जाती है, ये मिल जाती है चंबल से, ठीक है। चलिए थोड़ा और थोड़ा और चीज़ें देख लेते हैं। अच्छा, इसकी टोटल लेंथ है 195 किलोमीटर, ये तो आपको रटना ही है, ठीक है। 195 टोटल लेंथ है, ये आपको रटना ही है, ठीक है। अच्छा, और इसका निकनेम क्या है? इसका जो फेमस निकनेम है गंगा ऑफ मालवा, ठीक है, मतलब गंग मालवा की गंगा। अच्छा, तो आप बोलोगे कि मालवा क्या है, मालवा बहुत सुना है, तो बेसिकली ये आपका एमपी है, ठीक है, ये आपका एमपी है। यार फिर से गंदा मैप बन गया, I am sorry यार गाइस। तो बेसिकली कह दो कि ये वाला एरिया मालवा है, यहाँ पे एक प्लेट्यू है, वो अपन थोड़ा देर में डिस्कस कर, करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली ये वाला प्लेट्यू है, ठीक है, और इस एरिया को कहते हैं मालवा प्लेट्यू। बस अभी के लिए इतना जान लो, उससे ज़्यादा कुछ नहीं, ठीक है, मालवा प्लेट्यू। अच्छा, तो ये इसको कहते हैं फेमस, ये मेक हो गया एक्चुअली है निक नेम, तो इसका फेमस निक नेम है गंगा है, Ganga of Malwa plateau. India की गंगा है सिंपल गंगा, और मालवा की गंगा है आपका KSHIPRA RIVER, ठीक है। अच्छा, इसकी तीन ट्रिब्यूटरीज है, इसकी एक्चुअली पाँच छः और ट्रिब्यूटरीज है, बट ये है तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, इससे ज़्यादा पूछेंगे नहीं, पर ये तीन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कान तो आप जानते ही हो, ये रावमंडल डिस्ट्रिक्ट से, राममंडल डिस्ट्रिक्ट से स्टार्ट होता है, राममंडल तहसील से स्टार्ट होता है, ठीक है। उसके बाद है सरस्वती, सरस्वती को आप जानते ही हो, ये आपका राव से स्टार्ट होता है, ये आपका राममंडल से स्टार्ट होता है। एक है मोस्ट इंपॉर्टेंट, वो है गंभीर। गंभीर के बारे में हम डिटेल में देखेंगे, ठीक है। राव और स-, वो कान और सरस्वती के बारे में आपने देख लिया, गंभीर के बारे में हम डिटेल में देखेंगे, बट उससे पहले एक दो चीज़ें और देख लेते हैं। ये है आपका इंदौर, ठीक है, और यहाँ पे बहुत सारी नहर बन के कान रिवर बनती है, ठीक है, ये कान रिवर बनती है, और ये बहुत सारी नहर, नहर बन के ये सरस्वती रिवर बनती है। सरस्वती रिवर और कान रिवर जाके मिलता है त्रिवेणी घाट पे। त्रिवेणी घाट पे टेक्निकली यहाँ से स्टार्ट होता है आपका KSHIPRA RIVER, और थोड़ा सा आगे है आपका रामघाट। रामघाट बहुत फेमस है, ठीक है, कुंभ मेला के टाइम में बहुत भीड़ लगता है। रामघाट है आपको उज्जैन में। उज्जैन नियरली जब ख़त्म होता है तो यहाँ से आपका आता है गंभीर रिवर, ठीक है, ये है आपका गंभीर रिवर। गंभीर रिवर से मिलता है गंभीर रिवर से आपका मिल जाता है KSHIPRA RIVER, और ये KSHIPRA RIVER ही कहलाता है। KSHIPRA RIVER आगे जाता है और ये है आपका चंबल रिवर। चंबल रिवर से मिलता है नियर मंदसौर, सीतामाऊ एरिया है, सीतामाऊ तहसील या क्या तहसील तो नहीं कह सकते, ठीक है, गांव है सीतामाऊ विलेज, तो वहाँ पे जाके मिलता है ये चंबल से, ठीक है, याद रखना ये। अच्छा, अब एक दो और नाम और याद कर लेते हैं। इसका एक नाम है अवंती, अवंती उज्जैन का भी नाम है, ठीक है, वो इसके नाम पे ही पड़ा है शायद। फिर है पुराना सिलीला, फिर है सोमवती, फिर जवारिनी, मोक्षदायिनी, ठीक है। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट रट लो, ठीक है, रट लो, क्योंकि कंपटीशन इतना ज़्यादा हो चुका है कि कुछ भी आ सकता है, तो आपको जवाब देना ही है। लोगों के पास नौकरी नहीं है तो कंपटीशन बढ़ता ही जा रहा है, तो कुछ भी उटपटांग क्वेश्चंस आए तो आपके पास आंसर रेडी होनी चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए बिल्कुल डिटेल में चल रहा है अभी ये। अच्छा, आगे और थोड़ा देख लेते हैं। अब बेसिकली हम थोड़ा गंभीर रिवर के बारे में देखेंगे। हमने, अ, कान रिवर के बारे में देख लिया, ठीक है, सरस्वती रिवर के बारे में देख लिया, अब है गंभीर रिवर। ये है तीन ट्रिब्यूटरीज आपकी KSHIPRA RIVER की। चलिए चलिए अब बात करते हैं गंभीर रिवर के बारे में। हमने बात की है कि गंभीर रिवर एक ट्रिब्यूटरी है KSHIPRA RIVER का। KSHIPRA RIVER की एक्चुअली तीन ट्रिब्यूटरी है, एक है कान, एक है सरस्वती और एक है गंभीर रिवर। गंभीर काफ़ी थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे एक डैम बना हुआ है, ठीक है, यशवंत सागर। यशवंत सागर डैम इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे एक सारस क्रेन नाम की एक पंछी है, वो IUCN status के हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे उसका ब्रीडिंग ग्राउंड है। अच्छा, तो थोड़ा बहुत देख लेते हैं। तो हमने बात की है जनपाव माउंटेन्स के बारे में। जनपाव माउंटेन्स में आपका चंबल स्टार्ट होता है, चोरल स्टार्ट होता है और गंभीर स्टार्ट होता है, ठीक है। तो बेसिकली आपका जो गंभीर रिवर है वो भी जनपाव माउंटेन्स, माउंटेन या हिल्स में ही स्टार्ट होता है, ठीक है, जनपाव हिल्स, जनपाव हिल्स। तो ये हिल अपन ने याद किया है क्योंकि यहाँ से चंबल रिवर स्टार्ट होता है और उसके बाद चोरल रिवर भी यहीं से स्टार्ट होता है, ठीक है। तो चंबल रिवर, चोरल रिवर के बाद गंभीर रिवर भी स्टार्ट होता है। टेक्निकली वहाँ से हमने ये भी बात की थी कि सेवन रिवर्स, सात रिवर्स स्टार्ट होते हैं वहाँ से, उसमें से मेन इंपॉर्टेंट है चंबल, चोरल और गंभीर, ठीक है। चलिए, अच्छा, गंभीर स्टार्ट होता है जनपाव हिल्स में, ठीक है, और ख़त्म होता है KSHIPRA RIVER में, ठीक है। KSHIPRA RIVER कहाँ ख़त्म होता है? चंबल रिवर में। अच्छा, अब इसमें मेन चीज़ है नर्मदा मालवा गंभीर लिंक प्रोजेक्ट, वो अभी स्टार्ट नहीं हुआ, ठीक है, अभी बस नाम याद कर लो, नर्मदा मालवा गंभीर लिंक प्रोजेक्ट। और इस रिवर के ऊपर बना है आपका यशवंत सागर डैम। यशवंत सागर डैम बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यशवंत सागर डैम से ही इंदौर का 15 से 20% पानी आता है, ठीक है। इंदौर ज़िले का 15 से 20% पानी यहीं से आता है।
और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे है सारस क्रेन, ठीक है, सारस क्रेन का ब्रीडिंग ग्राउंड है। बेसिकली ये जो पंछी आती है ये आके यहाँ पे अंडे देती है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यशवंत सागर डैम, ठीक है, it's a breeding ground for sarus crane in India. और ये 19 इंपॉर्टेंट बर्ड एरियाज हैं एमपी में, ठीक है, 19 इंपॉर्टेंट बर्ड एरियाज है टोटल एमपी में, उसमें से एक है। अच्छा, अब गंभीर के ऊपर एक थ्री डी व्यू हो जाए, ठीक है, एक थ्री डी गूगल व्यू हो जाए। चलिए तो चलिए हम बात करेंगे गंभीर रिवर के बारे में, ठीक है। तो ये हम दिखाने जा रहे हैं गूगल थ्री डी व्यू में। तो सबसे पहले एक बार चीज़ देख लो कि गंभीर रिवर फेमस क्यों है। गंभीर रिवर फेमस है दो कारणों से। फर्स्ट ऑफ ऑल ये एक्चुअली चंबल रिवर के साथ ओरिजिनेट होता है चंपाव हिल्स में, ठीक है, यहाँ पे चंपाव हिल्स वो हम देखेंगे अभी। और दूसरा रीज़न है कि ये एक्चुअली फेमस है क्योंकि ये अभी जो Narmada Malwa Gambhir river link project बनने वाला है वो मोस्ट लाइकली 2022-2023 में शायद स्टार्ट होगा और कंप्लीट भी होगा। तो यहाँ पे वो लिंक प्रोजेक्ट बनने वाला है। तो ये मालवा रीजन में पानी लाने के लिए परियोजना है, ठीक है। और मेन खास बात है कि यहाँ पे एक डैम बना हुआ है, ठीक है, मैं आगे दिखाऊंगा यशवंत सागर डैम, ठीक है, यहाँ पे है यशवंत सागर डैम, अभी दिखाऊंगा मैं थोड़ी देर में। तो यहाँ पे वो डैम बना हुआ है, तो इस डैम की वजह से यहाँ पे ये जो इंदौर है, ये है इंदौर ज़िला, ठीक है, इंदौर मेन सिटी, तो यहाँ पे उनको इलेक्ट्रिसिटी और पानी मिलता है इस डैम की वजह से। अच्छा, इसमें एक और ख़ास चीज़ है इस रिजर्वायर के बारे में, ठीक है। यशवंत सागर डैम ने एक रिजर्वायर बनाया है, ठीक है, ये है रिजर्वायर। उसकी खासियत है यहाँ पे सारस क्रेन, ठीक है, सारस क्रेन जो नियरली ख़त्म होती जा रही है, ठीक है, तो उनके लिए यहाँ पे ये एक बहुत बड़ा ब्रीडिंग ग्राउंड है, ठीक है। यहाँ पे सारस क्रेन जो पंछी है वो यहाँ पे आके वो मेट करते हैं और यहाँ पे वो ब्रीड करते हैं, यहाँ पे वो अंडा देते जाते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और Yashwant Sagar dam nineteen, 19 important bird areas है एमपी में, ठीक है, एमपी में 19 इंपॉर्टेंट बर्ड एरियाज है, उनमें से एक है। तो एक बार जल्दी से देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं गंभीर रिवर का ओरिजिन प्लेस पे। तो गंभीर रिवर का ओरिजिन प्लेस है जनपाव हिल्स। तो मैं आपको दिखाता हूँ जनपाव हिल्स। तो यहाँ पे है, ये है आपका जनपाव हिल, ठीक है, ये है आपका जनपाव हिल, ठीक है, बढ़िया से दिख रहा है आपका जनपाव हिल्स। तो यहाँ से एक तो चंबल नदी निकलता है और यहाँ से गंभीर नदी निकलता है। तो यह है वो कुंड, ठीक है, यह है वो कुंड जहाँ से निकलता है। यहाँ से मान के चलते हैं कि यहाँ पे इस एरिया में बारिश होती है तो फिर यहाँ से चंबल नदी निकलता है और यहाँ से गंभीर नदी निकलता है। ये सिर्फ दो नदी नहीं, यहाँ पे चार पाँच छः सात, एक्चुअली सात नदियों का ओरिजिन प्लेस है ये, बट वो सब छोटी नदियाँ हैं तो उतना खास इंपॉर्टेंस नहीं है, ठीक है। यहाँ से दो इंपॉर्टेंट नदी है, वो एक है गंभीर और दूसरा है चंबल, ठीक है। तो ये हो गया आपका हिल। तो मैं एक चीज़ दिखाने जा रहा हूँ, बस आपको ये रोटेट करके, ठीक है, आपको रोटेट करके दिखा देता हूँ।
तो ये है आपका वो हिल। अच्छा, अब यहाँ से ओरिजिनेट होने के बाद गंभीर नदी धीरे धीरे निकलती है, ठीक है। यहाँ पे पानी, ये एक्चुअली इन लोगों ने सूखे टाइम पे खींचा है ये गूगल मैप्स का, तो उतना कुछ पानी वानी कुछ दिखेगा नहीं। तो गंभीर नदी यहाँ से निकलते हुए जाती है, ठीक है, यहाँ से निकलते हुए जाती है, ये थोड़ा सा जो इंदौर को वो टच कर देती है, इंदौर मेन सिटी को टच कर लेती है। टच करते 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 करते, ठीक है, आपको मेन चीज़ जाना है यहाँ पे। ये ये जो नदी दिख रही है, ठीक है, ये जो छोटी सी नदी दिख रही है वो है आपकी गंभीर नदी, ये जा रही है गंभीर नदी, ठीक है। चलिए अब मेन जगहों पे आ जाते हैं। तो ये है यहाँ पे डैम बना हुआ है, ठीक है, ये है यशवंत सागर डैम, ये है यशवंत सागर डैम, ठीक है, ये है बड़ा सा डैम जो बना है वो यशवंत सागर डैम है। और ये वापस गंभीर नदी है, गंभीर नदी जाके मिल जाता है शिप्रा में, ठीक है, शिप्रा जाके मिल जाता है चंबल में। याद रखना, गंभीर नदी जाके मिलता है शिप्रा में और शिप्रा नगर शिप्रा नदी जाके मिलता है चंबल नदी में। चलिए तो अभी मेन फोकस करते हैं इस रिजर्वायर पे। तो ये रिजर्वायर है, ठीक है। तो ये जो हुआ क्या है कि मतलब ये जो नदी जा रही थी तो उसके ऊपर उन लोगों ने डैम बना दिया, तो डैम का पानी इकट्ठा हो गया, तो फिर ये बड़ा सा एरिया को उसने फ्लड कर दिया, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ पे एक तो इलेक्ट्रिसिटी भी मिलती है, एक छोटा सा डैम है और वहाँ पे टरबाइन भी लगा दिया है, और यहाँ से उनको पानी भी मिलता है इंदौर सिटी वालों को। तो ये है इंदौर की सिटी यहाँ पे, ठीक है, ये है पूरा बड़ा सा इंदौर की सिटी, ठीक है, बड़ा सा दिख रहा है ना जंगल, ठीक है, कॉन्क्रीट का जंगल। तो ये है आपका इंदौर सिटी और ये है आपका डैम, ठीक है, और ये है आपका रिजर्वायर। तो यहाँ पे सारस जो पंक्षी है, ठीक है, सारस जो बर्ड है, वो यहाँ पे आके बहुत सारे आते हैं, ठीक है, और यहाँ पे वो अंडे देते हुए जाती है, ठीक है। तो इसलिए 19 इंपॉर्टेंट एरिया से बर्ड्स के लिए एमपी में उनमें से एक है, उनमें से यशवंत सागर जो रिजर्वायर है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बढ़िया। तो एक और बार देख लेते हैं। तो ये है आपका गंभीर नदी, वो जा रहा है, ठीक है, वो शिप्रा से जाके आके मिल जाएगा, बहुत बड़ा जाएगा ये, ठीक है। और यहाँ पे भी ये गंभीर नदी ही है, ठीक है, बढ़िया। और यहाँ पे है उसका ओरिजिन प्लेस, मैं दिखाता हूँ एक मिनट, ओके, यहाँ पे है उसका ओरिजिन प्लेस, ओरिजिन प्लेस है यहाँ पे, ठीक है, ये है उसका ओरिजिन प्लेस। मैं एक मिनट उसको एक्सपेंड करने दो। तो ये है जनपाव हिल्स, उसका ओरिजिन प्लेस, ठीक है, बढ़िया। यहाँ से आपका चंबल नदी भी निकलता है, ठीक है। चलिए ख़त्म करते हैं। अच्छा, अब थोड़ा उज्जैन कुंभ मेला के ऊपर थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है, क्योंकि ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप KSHIPRA RIVER पढ़ रहे हो तो फिर आपको उज्जैन कुंभ मेला के ऊपर जाना ही होगा। तो हमने बात की है कि जो KSHIPRA RIVER है वो उज्जैन से जाता है, अब उज्जैन से जाता है तो वहाँ पे टेक्निकली 10 से 12 घाट्स हैं, ठीक है, ज-, 10 से 12 घाट्स। अच्छा, वो अपन बाद में देख लेंगे। तो बेसिकली कुंभ मेला क्यों होता है उज्जैन में? तो मान्यता यह है कि जब विष्णु भगवान थे उनने एक इमोर्टैलिटी ड्रिंक, बेसिकली अमृत, अमृत बनाया, ठीक है। और जब अमृत बनाया तो देव और असुर में लड़ाई हुई उस अमृत को पाने के लिए। और अमृत के चार ड्रॉप्स, चार ड्रॉप्स इंडिया में चार जगह गिरे, ठीक है। अमृत के जो चार ड्रॉप्स है वो इंडिया में चार जगह गिरे। तो सबसे पहली जगह है हरिद्वार, ठीक है। तो बेसिकली कौन सी नदी पे के ऊपर गिरा था वो ड्रॉप? वो है गंगा, ठीक है। और दूसरा है प्रयागराज। प्रयागराज सिचुएटेड है गंगा और यमुना नदी के कॉन्फ्लुएंस पे, ठीक है। तो यह है दूसरी जगह नर्मदा, आई एम सॉरी ये गलत लिखा है यहाँ पे, ठीक है, यमुना और गंगा के कॉन्फ्लुएंस के बीच में, ठीक है। अब है तीसरा है उज्जैन। उज्जैन कहाँ पे है? क्षिप्रा, ठीक है, क्षिप्रा नदी के तट पे बसा हुआ है। तो तीसरा ड्रॉप गिरा है क्षिप्रा नदी पे। अच्छा, अब चौथा वो है, अब थोड़ा सा साउथ इंडिया में आते हैं, वो है नासिक। नासिक कहाँ पे सिचुएटेड है? नासिक रिवर सिचुएटेड है banks on the river, banks of the river Godavari, Godavari river के बैंक्स पे सिचुएटेड है, ठीक है, नासिक। तो ये है बेसिकली चार प्लेसेस जहाँ पे वो चार अमृत के जो ड्रॉप्स है वो गिरे थे इंडिया में। इसीलिए यहाँ पे हर बारह साल में एक जगह, हर एक बारह साल में एक जगह होता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल 2016 में KSHIPRA RIVER तट के ऊपर यानी कि उज्जैन 2016 में कुंभ मेला लगा था। अब 12 साल बाद फिर लगेगा वहाँ पे, ठीक है। अब ये नहीं कि 2022 में लगेगा, नहीं, 2028 में लगेगा। अब सीधे KSHIPRA RIVER के ऊपर जो, जो फोर्थ वो गिरा हुआ था, जो कहते हैं अमृत, वहाँ पे कुंभ मेला लगेगा। 2016 में रिसेंटली हुआ था, अब होगा 2028 में, 12 साल बाद। अब जो इमीडिएट अभी जो चल रहा है वो है हरिद्वार, हरिद्वार में चल रहा है 2021 में, ठीक है, वो है हरिद्वार में। लास्ट कुंभ मेला हुआ था 2021 में हरिद्वार में, ठीक है। और एमपी में हुआ था, ठीक है, 2016 में, वो है उज्जैन में, ठीक है। तो ये हर 12 साल में होता है। और एक और एक दो और फैक्ट देख लेते हैं सिंहस्था के बारे में, ठीक है, और उज्जैन और इसके बारे में भी थोड़ा और चीज़ें देख लेते हैं। उसके बाद हम थोड़ा नर्मदा रिवर लिंक प्रोजेक्ट के ऊपर जाएँगे, ठीक है। उसके बाद थोड़ा एमसीक्यू सॉल्व करेंगे, उसके बाद थोड़ा, उससे पहले थोड़ा हम थ्री डी व्यूज़ भी देखेंगे KSHIPRA RIVER के ऊपर, बहुत मज़ा आएगा। चलिए, तो एक और चीज़, अम, जो नेक्स्ट सिंहस्था है वो हमने बात की 2028 में लगा था, और जो लेटेस्ट सिंहस्था हुआ था वो 2016 में स्टार्ट हुआ था, 2016 22 अप्रैल में स्टार्ट हुआ था और 21 मई में ख़त्म हो गया था। तो ये डेट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, याद करना है, ठीक है। चलिए अब थोड़ी और चीज़ें देख लेते हैं। अच्छा, अब उज्जैन में बहुत सारे घाट बने हुए हैं, ठीक है, बहुत सारे घाट बने हैं। ये जो आपका जो KSHIPRA RIVER है, या मैं जब थ्री डी व्यूज़ दिखाऊंगा ना, थ्री डी व्यू दिखाऊंगा तब बहुत मज़ा आएगा इसको देखने में, ठीक है। तो ये है आपका KSHIPRA RIVER और यहाँ पे बहुत सारे घाट्स बने हुए हैं, 1 2 3 4 5 6, बहुत सारे घाट्स बने हुए हैं। उनमें से 5 घाट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं MPPSC के लिए, ठीक है। टेक्निकली उतने ज़्यादा क्वेश्चंस आते नहीं हैं, बट ये घाट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला घाट है आपका राम घाट, ठीक है। राम घाट की खासियत है ये जो सिंहस्था है उसको लेके ये सबसे बड़ा घाट है, सबसे फेमस घाट है, ठीक है। अच्छा, सिंहस्था की एक खासियत है, आपके यहाँ जो इंडिया है, इंडिया में 4 बार होता है, ठीक है, 4 बार होता है, 4 जगहों पे होता है। एक है आपने याद किया हरिद्वार, प्रयागराज, नासिक और लास्ट है आपका उज्जैन, ठीक है। बट उज्जैन को ही नाम दिया है सिंहस्था, उज्जैन कुंभ मेला को ही नाम दिया है सिंहस्था। उसका रीज़न बताओ क्यों है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। अच्छा, तो सबसे पहले हम घाट्स देखते हैं। तो ये है आपका राम घाट, ठीक है। तो इसका फैक्ट क्या है कि ये लार्जेस्ट है, ठीक है, ये लार्जेस्ट है सभी घाटों में। 13 घाट है टेक्निकली, उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं बट 13 मेजर है, उसमें से हम 5 याद करेंगे क्योंकि 5 ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और दूसरा है त्रिवेणी घाट। त्रिवेणी घाट के बारे में आपने याद किया कि यहाँ पे संगम होता है आपका कान रिवर और सरस्वती रिवर, टेक्निकली यहाँ से ही क्षिप्रा स्टार्ट होता है, ठीक है। तो ये है confluence of Kan and Saraswati. फिर है नरसिंह घाट। अच्छा, ये इसकी खासियत क्या है कि यहाँ पे एक टेम्पल है, वो अभी मैं बाद में बताऊंगा अभी, ठीक है। तो वो टेम्पल लोकेटेड है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कर्क रेखा, जो कर्क रेखा गया है, ठीक है, तो वो लोकेटेड है नारसिंहन, नरसिंह घाट पे, ठीक है। अच्छा, अब सिद्धांत घाट, तो यहाँ पे एक टेम्पल है सिद्धांत टेम्पल, तो बहुत फेमस टेम्पल है, ठीक है, उज्जैन में बहुत फेमस टेम्पल है, इसीलिए ये घाट फेमस है। फिर है एक गाँव घाट, तो ये सेकेंड मोस्ट फेमस है उज्जैन का, ठीक है। अब थोड़े, अम, प्लेसेस देख लेते हैं जो वो इम्पोर्टेंट हैं क्षिप्रा नदी के लिए, ठीक है, थोड़ा और देख लेते हैं। अच्छा, अब थोड़े इंपॉर्टेंट जगह देख लेते हैं जो क्षिप्रा के जो तट पे जो बनी हुई है, जैसे फॉर एग्जांपल महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग टेम्पल, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेम्पल है। ये हम थोड़ा आर्ट में डिटेल में पढ़ेंगे, आर्ट और हिस्ट्री में डिटेल में पढ़ेंगे।
अभी उतना खास बस ये ध्यान रखो कि यहाँ पे ये जो KSHIPRA RIVER है, उज्जैन, उज्जैन से जो जाता है KSHIPRA RIVER, उसके ऊपर ये बसा हुआ है, ठीक है। और फिर है काल भैरव टेम्पल, मंगलनाथ टेम्पल। मंगलनाथ टेम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैंने बात की थी यहाँ से आपका ट्रॉपिक कर्क रेखा जाता है, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर है आपका रामघाट और त्रिवेणी घाट। रामघाट तो फेमस है क्योंकि सिंहस्था, अगर आप सिंहस्था एक बार भी गए हो तो रामघाट तो डेफिनेटली गए होंगे, ठीक है। रामघाट सबसे बड़ा है, ठीक है, क्षिप्रा के ऊपर सबसे लार्जेस्ट, सबसे बड़ा है। त्रिवेणी घाट इसलिए फेमस है क्योंकि यहाँ पे खान रिवर और सरस्वती रिवर बन के बनता है KSHIPRA RIVER। फिर एक है मंदसौर। मंदसौर एरिया में शिपमारा है क्योंकि वहाँ पे आ, आपका जो KSHIPRA RIVER है वो जाके मिलता है चंबल में, ठीक है। चलिए अब थोड़ा देखते हैं नर्मदा क्षिप्रा रिवर लिंक प्रोजेक्ट के बारे में। चलिए, अच्छा ये नाम बहुत सुना होगा, नर्मदा क्षिप्रा लिंक प्रोजेक्ट क्या है? तो बेसिकली है क्या चीज़ कि क्षिप्रा का पानी ख़त्म हो रहा है, ठीक है, क्योंकि क्षिप्रा जा रहा है उज्जैन से। क्षिप्रा एक टाइम पे पेरेनियल रिवर था, ठीक है, बहुत पानी था, बहुत पानी, बट उज्जैन का जो पॉपुलेशन इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि मतलब वो पूरा पानी उसका ख़त्म होता जा रहा है। समर में बिल्कुल पानी रहता ही नहीं है, ठीक है, और सिंहस्थ पड़ता है समर में, तो उस टाइम पे या मोस्ट ऑफ द टाइम पे अगर जब पानी की कमी पड़ जाती है तो आपको KSHIPRA RIVER में पानी चाहिए, वरना लोग तो प्यास के मारे मर जाएँगे, है ना। तो जब भी पानी कम हो जाए उस टाइम पे गवर्नमेंट क्या करती है, नर्मदा का जो पानी है वो क्षिप्रा में डाल देती है। तो आप बोलोगे इसमें बड़ी चीज़ क्या है, ऐसा तो पहले भी होता होगा। नहीं, इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है क्योंकि क्षिप्रा जो रिवर है वो ऊपर है और नर्मदा नीचे है, ठीक है। ऊपर से नीचे पानी डालना इजी है, बट नीचे से ऊपर डालना मुश्किल है, ठीक है। नर्मदा नीचे है और क्षिप्रा ऊपर है, तो बेसिकली नर्मदा का जो पानी है आप पंप कर रहे हो क्षिप्रा में, इसीलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बेसिकली ये आप देख रहे हो, ये है आपका नर्मदा, ये देख रहे हो, ये आपका नर्मदा का जो रिवर है वो नीचे है और जो KSHIPRA RIVER है वो ऊपर है। और यहाँ पे एक बहुत बड़ा सा पावर स्टेशन लगा है जिससे जो आपका नर्मदा का पानी है वो ऊपर की ओर जा रहा है, ठीक है। आपको एनिमेशन थोड़ा सा दिख रहा होगा, ये नर्मदा का पानी जा रहा है, ठीक है, क्षिप्रा में देखो पानी जा रहा, चला गया। तो बेसिकली ऐसे ही होता है। अब ये जो पाइपलाइन है, ये बेसिकली पाइपलाइन है, ये नियरली 50 किलोमीटर का है, ठीक है, ये 50 किलोमीटर का है। और ये बेसिकली जो संगम है नर्मदा और क्षिप्रा का, ये बेसिकली उज्जैनी में है, उज्जैनी, ठीक है, उज्जैन नहीं, उज्जैनी।
ठीक है, उज्जैनी में है। तो ये बहुत ज़्यादा फेमस है, इसीलिए मैंने बात की थी कि लैंड प्राइसेस वहाँ पे लोगों के बढ़ गए हैं, ठीक है, इसीलिए वो बहुत ज़्यादा खुश हैं क्योंकि उज्जैनी को एक टाइम पे कोई जानता नहीं था, बट इस प्रोजेक्ट की वजह से वहाँ के लैंड प्राइसेस ऐसे ऊपर बढ़े हैं कि लोगों को लग रहा है कि अब यहाँ पे मतलब खुशहाली आने ही वाली है। अब देखो, पर इंडिया है, पता नहीं क्या हो सकता है। तो <laughs> बेसिकली ये है आपका नर्मदा, ठीक है, ये नीचे है, ठीक है, नर्मदा नीचे है और शिप्रा ऊपर है। तो नर्मदा का बेसिकली पानी ऊपर चढ़ाना पड़ेगा, आपको पंप करना है। जैसे आपके घर में पंपिंग होती है ना, जो आपका जो पानी आता है म्यूनसिपालिटी से और आप मेनली आपके जो टैंक में है आप पंप करते हो, तो वही हो रहा है। टैंक आपका शिप्रा है और जो पानी आता है वो नर्मदा है। तो बेसिकली पंप करने के लिए आपको एनर्जी चाहिए रहता है, तो वो है आपका नर्मदा शिप्रा लिंक प्रोजेक्ट। इसकी खासियत क्या है कि जो शिप्रा का जो पानी है वो नीचे जा रहा है, ठीक है, बिल्कुल ख़त्म हो गया उसका पानी, स्पेशली समर्स में। तो वो वाला पानी, नर्मदा का पानी शिप्रा में भेजा जा रहा है, स्पेशली सिंहस्था के टाइम पे, ठीक है। अब थोड़ा डिटेल में देखते हैं। अच्छा, तो ये आप बड़े-बड़े जो पाइप देख रहे हो ना, यही है वो चीज़, ठीक है। ये आ रहा है यहाँ से नर्मदा का पानी, ठीक है, नर्मदा का पानी पूरा आ रहा है और यहाँ पे है शिप्रा, ठीक है, शिप्रा का, शिप्रा नीचे है, शिप्रा का पानी इसके अंदर आ रहा है, पंप से बढ़ा के डाल रहे हैं इसके अंदर, ठीक है। यहाँ पे है शिप्रा, ठीक है। अच्छा, ये है नियरली 49 किलोमीटर का पाइपलाइन है, 49 टू 50 किलोमीटर का पाइपलाइन है, ऐसा ही पूछने नहीं वाले ये लोग, ठीक है। और ये स्टार्ट किसने किया था? एल के आडवाणी ने। अच्छा, रिवर इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट की खासियत है कि इसका सुझाव, इसका आइडिया दिया था आपका, आपके अटल बिहारी वाजपेयी साहब ने 2002 में, ठीक है। ये एक थोड़ा सा छोटा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना। 2002 में आपकी जो अटल बिहारी वाजपेयी साहब है, जो प्राइम मिनिस्टर थे उस टाइम पे, उनने ये आइडिया दिया था कि मतलब कुछ एरिया से जहाँ पे पानी, बारिश का पानी, जो रिवर का पानी है वो बहुत ज़्यादा है, ज़रूरत ही नहीं है उनको, और कुछ एरियाज है जहाँ पे बिल्कुल पानी नहीं है। फॉर एग्जांपल केरला में पानी बहुत ज़्यादा बहता है, ठीक है, बहुत सारे रिवर्स है, बहुत ज़्यादा पानी है उनके पास। बट दूसरे ही उनके जस्ट बाजू में है तमिलनाडु, वहाँ पे बिल्कुल पानी नहीं है। तो केरला का पानी तमिलनाडु में डाल सकते हैं, मुश्किल है, केरला वाले मना करेंगे, बट तमिलनाडु लोगों के पास तो पानी नहीं है, उनके पास पानी रहता ही नहीं है। तो इसीलिए सोचा जा रहा है कि कुछ कुछ रिवर्स को हम जोड़ दें, क्योंकि यहाँ का पानी चला जाए तमिलनाडु या जहाँ पे भी पानी कम है वहाँ पे चला जाए, ठीक है। अच्छा, तो बेसिकली यहाँ पे ये जो नर्मदा शिप्रा सिंहस्था लिफ्ट लिंक जो प्रोजेक्ट है वो कर रहा है, मैनेज कर रहा है नर्मदा वैली डेवलपमेंट अथॉरिटी, ठीक है, ये याद रखना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, और इसकी खासियत, इसकी जो मेन खासियत है ये फर्स्ट फेज़ है, ठीक है, ये बहुत सारे फेजेस में बनता ही जाएगा। ये basically first phase of the project है। टेक्निकली बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, ये बेसिकली एक छोटा सा पार्ट है उसका। तो पूरा प्रोजेक्ट का नाम है Narmada Malwa link project. Basically बहुत पानी, जो नर्मदा का बहुत सारा पानी, शिप्रा, फिर हुआ अपना गंभीर, काली सिंध, पार्वती, ये सब नम, ये सब नदी के द्वारा पूरा का पूरा पानी, पूरा का पूरा, पूरा पानी नहीं, काफ़ी पानी नर्मदा का मालवा रीजन, मालवा रीजन में डाल देंगे। ये है आइडिया, ठीक है। अच्छा, ओके, सो ये है आपका गूगल मैप और हम यहाँ पे थ्री डी व्यू देखने वाले हैं KSHIPRA RIVER का। तो बेसिकली ये है आपका इंदौर, ठीक है, ये है आपका इंदौर, इंदौर शहर, ठीक है, ये पूरा है इंदौर शहर। अच्छा, अब इंदौर शहर के साइड में थोड़े माउंटेन्स हैं, तो इस माउंटेन से सबसे पहले एक छोटी सी रिवर निकलती है, वो है आपका सरस्वती रिवर, ठीक है। वो वाला सरस्वती नहीं जो इंडस साइड में जो बहता है वो वाला नहीं, एक छोटा सा एक रिवर निकलता है, वो है सरस्वती रिवर। ये है वो सरस्वती रिवर, ठीक है। तो ये रिवर निकलता है, वैसे ही बहुत सारे छोटे छोटे नाले, छोटे छोटे नहर निकलती है, तो ये सब मिलके बनने लगता है आपका KSHIPRA RIVER, ठीक है। ये है आपका KSHIPRA RIVER, ठीक है, ये निकल रहा है बहुत सारे, ये है आपका सरस्वती रिवर, ठीक है, और दो तीन और रिवर्स को मिला के ये बन गया आपका KSHIPRA RIVER, ठीक है। ये है आपका KSHIPRA RIVER, ठीक है, आप देख रहे हैं, ठीक है, ये है सरस्वती रिवर और ये शायद है काना रिवर, ठीक है, कान रिवर, काना नहीं कान रिवर। तो ये दोनों मिलके बन जाता है आपका KSHIPRA RIVER। ये है आपका KSHIPRA RIVER, ठीक है। ये जो बड़ा सा जा रहा है ये है आपका KSHIPRA RIVER। अच्छा, ये अब जा रहा है, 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 ये किसी और ट्रिब्यूटरी के साथ जोड़ दिया, अभी कोई इन्फॉर्मेशन मिला नहीं है मेरे को, आई एम सॉरी, ठीक है। तो ये आपका टोटल KSHIPRA RIVER है, ठीक है, ये है आपका ओरिजिनल KSHIPRA RIVER, ठीक है, उसके साथ एक और जुड़ गया है, अभी भी इसको KSHIPRA RIVER ही कहेंगे, ठीक है। ये है आपका KSHIPRA RIVER, ठीक है। हमने स्टार्ट कहाँ किया था? इंदौर से, ठीक है, इंदौर से हमने स्टार्ट किया था। सो इंदौर से स्टार्ट किया था, अब हम पहुंच गए हैं उज्जैन, ठीक है, ये है उज्जैन। तो यहाँ पे हर बारह साल में सिंहस्था लगता है, सिंहस्था कुंभ मेला लगता है। तो बेसिकली यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ देखना है, यहाँ पे एक है घाट, राम घाट, ठीक है, मैं वो दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हमको थोड़ा अंदर जाना होगा, ठीक है। तो ये है आपका राम घाट, यहाँ पे थोड़ा सा और आगे, थोड़ा सा और आगे, थोड़ा सा और आगे, ये है आपका राम घाट, ठीक है। ये है आपका KSHIPRA RIVER और ये है आपका राम घाट और ये है आपका उज्जैन, ठीक है, ये है आपका उज्जैन, बढ़िया, ठीक है। अब उज्जैन से विदा लेते हैं हम, ठीक है, उज्जैन से हम विदा लेते हैं। अब धीरे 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 ये जा रहा है रतलाम की ओर, ठीक है, धीरे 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 ये जा रहा है रतलाम की ओर, ठीक है। मैं थोड़ा इसको घुमा देता हूँ, ठीक है। अब शायद ये रतलाम पहुंच गया है। रतलाम पहुंचने के बाद अब ये जाएगा सीधे मंदसौर, ठीक है। मंदसौर में ये जाके मिल जाएगा चंबल से, ठीक है, चंबल से ही जाके मिल जाएगा। तो मैं वो भी दिखा देता हूँ, ठीक है। तो अभी भी ये KSHIPRA RIVER ही है, ठीक है। ये आगे जा रहा है, रतलाम को उसने छोड़ दिया है, अब ये यहाँ पे पहुँच गया है मंदसौर में। अच्छा, अब ये आपको दिख गया है आपका चंबल रिवर, ये है आपका चंबल रिवर, ठीक है। बढ़िया सा आपका चंबल रिवर जा रहा है और ये है अपनी छोटी सी KSHIPRA RIVER, ठीक है। तो ये वाला एरिया कौन सा है? ये वाला एरिया बेसिकली आपका राजस्थान है, ये वाला एरिया एमपी है और ये वाला एरिया भी एमपी है, ठीक है। ये वाला एरिया राजस्थान है, ये वाला एरिया एमपी है और ये वाला एरिया भी टेक्निकली एमपी है, ठीक है। तो बेसिकली ये थोड़ा सा यहाँ पे ये है आपका मंदसौर, ठीक है। ये उसके आगे थोड़ा सा है नीमच, ठीक है। और यहाँ पे है पूरा आपका राजस्थान। ये है आपका चंबल, नहीं आई एम सॉरी, ये है आपका KSHIPRA RIVER, ठीक है। आई रिपीट अगेन, ये है आपका KSHIPRA RIVER और ये है आपका चंबल रिवर। तो देखिए चंबल में जाके घुल मिल गया है, ठीक है। ये है यहाँ पे चंबल के साथ इसने अटैचमेंट कर लिया है, ठीक है। तो ये है क्षिप्रा की कहानी। ये है आपका KSHIPRA RIVER और ये जा रहा है आपका चंबल रिवर। चंबल रिवर जाके यमुना से मिल जाएगा, उसके बारे में बाद में देख लेंगे, ठीक है। तो ये है, फिर से एक और बार बता रहा हूँ, यहाँ पे है मध्य प्रदेश मंदसौर, ये है राजस्थान, ये है आपका KSHIPRA RIVER और ये है आपका चंबल रिवर। चलिए ओके, सो हमने अभी थ्री डी व्यू देख लिया KSHIPRA RIVER का। अब थोड़ा सा एम सी क्यू सॉल्व करते हैं, कुछ है चार पांच एम सी क्यूज, जल्दी हो जाएगा, ठीक है, जल्दी से। तो which one of the tribute, which one of is a tributary of KSHIPRA RIVER? KSHIPRA RIVER की ट्रिब्यूटरी सहायक नदी कौन कौन सी है इनमें से? कोयना तो नाम सुना ही नहीं है मैंने, सरस्वती सही है, लूनी तो बिल्कुल नहीं है, वो राजस्थान से जाती है, नहीं है। चंबल ट्रिब्यूटरी नहीं है, ठीक है। वहाँ क्षिप्रा का कॉन्फ्लुएंस होता है एक्चुअली चंबल में। क्षिप्रा चंबल की सहायक नदी है, क्षिप्रा ट्रिब्यूटरी है चंबल की। अब ये पूछ रहे हैं कि, अ, क्षिप्रा की जो ट्रिब्यूटरी वो कौन सी है, तो वो है सरस्वती। सरस्वती करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो क्वेश्चन वन का आंसर है बी। अच्छा, which one of these Kumbh Mela is known as the Simhastha? मैंने बात की है, ठीक है। इंडिया में चार जगह सिम-, वो कुंभ मेला लगता है, बट एक ही जगह पे, सिर्फ एक ही जगह पे सिंहस्था है, ठीक है। एक ही जगह को कहा जाता है सिंहस्था। और मैंने पूछा भी ये क्यों, क्यों, ठीक है। आपको अगर आंसर पता है तो जवाब दीजिए कमेंट, कमेंट बॉक्स में। तो वो है आंसर आपका उज्जैन, ठीक है। तो where does Saraswati and Kan river join to form Kshipra? Kshipra river कहाँ पे फॉर्म होता है? त्रिवेणी घाट पे, ठीक है। कान रिवर और श-, सरस्वती रिवर जाके मिलके बनता है त्रिवेणी घाट पे KSHIPRA RIVER। तो करेक्ट आंसर है त्रिवेणी घाट। चलिए दो और क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। सो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, which of these tributary originates in Jaintia hill? मैंने बात की कि जैंतिया हिल्स में तीन at least seven rivers originate होते हैं, उसमें तीन महत्वपूर्ण रिवर्स हैं। एक है आपका चंबल, दूसरा है चोरल और तीसरा है गंभीर। और गंभीर रिवर है आपका शिप्रा की ट्रिब्यूटरी, तो इसका करेक्ट आंसर है गंभीर। ठीक है, Kshipra Narmada link project was developed by कौन सी कंपनी? मैंने कहा था Narmada valley development authority. So the correct answer है नर्मदा वैली डेवलपमेंट अथॉरिटी। चलिए शिप्रा के बारे में इतना ही।